हेलो एंड welcome दोस्तों, मेरा नाम है अजीत और आप सभी का स्वागत है Shah Education के ऑफिशियल यूट्यूब चैनल पे। तो दोस्तों आज की ये वीडियो REASONING के इम्पोर्टेंट क्वेश्चंस पेपर की एक बेहतरीन प्रैक्टिस सेट है, जो कि पुराने एग्जाम जैसे आरपीएफ के एग्जाम में आए हुए जो भी महत्वपूर्ण क्वेश्चंस हैं REASONING के, वो क्वेश्चन आज हम आपको सॉल्व कराने वाले हैं और किस तरीके से क्वेश्चंस एग्जाम्स में पूछे जाते हैं उसकी जानकारी देने वाले हैं। तो वीडियो को पूरा देखिएगा और इस वीडियो के माध्यम से आप अपनी विभिन्न प्रकार के एग्जाम की तैयारी आसानी से कर सकते हैं, चाहे आप एसएससी, रेलवे, बैंकिंग या यूपी पुलिस कांस्टेबल, साथ साथ आरपीएफ, एनटीपीसी, एमपी पुलिस, व्यापम या पंजाब पुलिस, जितने भी एग्जाम्स हैं कॉम्पिटिटिव एग्जाम जिसमें REASONING पूछी जाती है, उन सभी को कवर आप आसानी से इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से कर सकते हैं। तो ये हमारा जो प्रैक्टिस सेट सेट नंबर वन है, यानी अब आपको डेली किसी न किसी एग्जाम्स में आया हुए क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करने का एक बेहतरीन मौका मिलेगा। तो पहला क्वेश्चन है, श्रृंखला में अगली संख्या चुने। जैसे कि यहाँ पे एक श्रृंखला दी गई है, इसमें प्रश्नवाचक चिन्ह जो है, इसमें कौन सा सीरीज जो है कवर करते हुए प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा वो ज्ञात करना। तो आप देख सकते हैं आरपीएफ के जो एसआई पंद्रह जनवरी 2019 के शिफ्ट नंबर एक में जो आया हुआ क्वेश्चंस है। अब दोस्तों पंद्रह से बीस हुआ है ना, तो पंद्रह से अगर बीस की हम बात करें तो इनके बीच का डिफरेंट अगर आप देखते हैं तो यहाँ पे प्लस पाँच हुआ है। और फिर आगे जब अगर हम करेंगे बीस से चालीस होने के लिए तो यहाँ पे इंटू टू हुआ है, यानी ये दुगना हो गया है। फिर आगे देखेगा चालीस से पैंतालीस के लिए प्लस पाँच हुआ है और पैंतालीस से नब्बे के लिए इंटू टू हो गया है, यानी पहले प्लस पाँच, फिर जो जैसे पहले पंद्रह दिया है, पंद्रह से बीस हुआ तो प्लस पाँच हुआ है, बीस का जस्ट दुगना चालीस होता है तो बीस का इंटू टू हो गया है तो दुगना हो गया है। फिर चालीस से पैंतालीस के लिए प्लस पाँच हुआ है, फिर पैंतालीस का दुगना नब्बे होता है, तो पहले प्लस फिर इंटू फिर प्लस फिर इंटू, तो अब आगे भी यहाँ पे प्लस पाँच होगा और नब्बे में प्लस पाँच कर देंगे तो है नाइन्टी फाइव, यानी पंचानवे, ऑप्शन नंबर डी इसका राइट आंसर हो जाएगा। सबसे पहले इनके बीच का डिफरेंट आपने चेक किया तो पंद्रह से बीस के लिए प्लस पाँच हुआ और बीस से चालीस के लिए चूंकि संख्या जस्ट दुगने में बढ़ रही है तो यानी इंटू हुआ है, जस्ट दुगना हुआ है, फिर प्लस पाँच हुआ है तो यानी प्लस पाँच हुआ है, फिर इंटू दो हुआ है तो नब्बे हो गया है, फिर आगे भी प्लस पाँच होगा। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन है, ये कथन और निष्कर्ष वाले क्वेश्चंस हैं। इसमें कह रहा है कुछ गेहूं चाय है, फिर उसके बाद कुछ चाय चावल है, सभी चावल ककरी हैं। निष्कर्ष कह रहा है कुछ ककरी चाय है, तो इसको लिए आपको करना क्या होता है, जैसे कुछ गेहूं की बात करें तो गेहूं ये हमने गेहूं बना लिया और एक सर्कल बना लिया। कुछ गेहूं चाय है, तो एक ये कुछ मतलब थोड़ा सा पार्ट चाय है। फिर आगे कह रहा है कुछ चाय चावल है, तो चावल का भी संबंध चाय के साथ है। अब आगे कह रहा है सभी चावल ककरी हैं, तो सभी चावल ककरी हाँ करी है, सॉरी करी है। अब इस ये आपका ये डायग्राम बन गया। अब इसमें आपको देखिए सबसे पहले अगर ऊपर जैसे ये अब ऊपर नीचे है, ऊपर से यानी अगर ऊपर में लेफ्ट से राइट जा रही है तो इसमें होता है आल ऑब्लिक सम, यानी सभी और कुछ। और नीचे में क्या होता है, दाएं से बाएं तरफ आने में ओनली फॉर सम, यानी कुछ ही होता है। यानी गेहूं से अगर हम करी की तरफ जाएंगे तो इसमें आल और कुछ दोनों का रिलेशन बनेगा, लेकिन करी से गेहूं की तरफ आएंगे तो केवल कुछ का ही संबंध बनेगा। अच्छा, जैसे हम निष्कर्ष की तरफ चलते हैं, कुछ करी चाय है, करी से चाय की तरफ आ रहे हैं तो कुछ का है, तो ऑप्शन नंबर एक निष्कर्ष जरूर बनेगा। फिर आगे देखिएगा कुछ करी गेहूं है, करी से कुछ करी गेहूं है, तो करी और गेहूं का तो कोई रिलेशन ही नहीं है, तो ये सेकंड वाला निष्कर्ष नहीं होगा। फिर उसके बाद सभी चावल चाय है, तो सभी जो चावल हैं वो चाय नहीं है, क्योंकि यहाँ पे कुछ का ही संबंध यहाँ पे आप देखने को मिलेगा। इसके हिसाब से तो केवल निष्कर्ष एक ही अनुसरण करता है, ऑप्शन नंबर एक इसका राइट आंसर है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन, श्रृंखला में अगली संख्या चुने। अब इसमें दिया क्या है, बावन दिया है, फिर तिरपन दिया है, संतावन, छाछठ, बयासी, प्रश्नवाचक चिन्ह। ये जो सीरीज है लेफ्ट से राइट की तरफ जा रही है, तो आप इसको दोनों तरफ से सॉल्व कर सकते हैं, right to left, left to right. अब इसको कैसे आप सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले लेफ्ट की बात करें, अगर जिधर से सीरीज छोटी हो उधर से आप सॉल्व करें, आसानी से सॉल्व हो जाएगा। क्योंकि जैसे इसमें बावन दिया है, फिर बावन से तिरपन हुआ है, तो इनके बीच आप डिफरेंट देख सकते हैं, क्योंकि ये थोड़ा सा बढ़ रहा है तो प्लस एक हुआ है, फिर तिरपन से संतावन के लिए प्लस चार हुआ है, फिर संतावन से छाछठ की बात करें तो यहाँ पे प्लस नौ हुआ है, और फिर छाछठ से बयासी की तरफ अगर हम बात करें तो प्लस सोलह हुआ है, फिर बयासी में क्या जोड़ेंगे कि प्रश्नवाचक चिन्ह के स्थान पर क्या आएगा, तो अब देखिएगा कि एक से चार तक जाने में प्लस तीन हुआ है। अब क्योंकि डिफरेंट का डिफरेंट हमको निकालना है, फिर चार से नौ के लिए प्लस पाँच हुआ है, और नौ से सोलह के लिए यहाँ पे ये जैसे यहाँ नौ है, ये और ऊपर में सोलह हमने लिखा तो यहाँ पे सोलह लिख देते हैं। नौ से सोलह के बीच का डिफरेंट अगर हम देखें तो प्लस सात हुआ है। अब इनके बीच का देखिए, दो तीन से पाँच के लिए प्लस दो हुआ, फिर पाँच से सात के लिए प्लस दो हुआ, तो आगे भी हम प्लस दो ही करेंगे। सात इसमें सात में दो जोड़ेंगे तो नौ होगा और नौ को सोलह में जोड़ देंगे, सोलह नौ प्लस अगर कर देते हैं तो ये पच्चीस होगा और पच्चीस हम इसमें ऐड कर देंगे, बयासी में पच्चीस जोड़ देंगे तो एक सौ सात यहाँ पे आएगा। ऑप्शन नंबर सी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। ये है, सबसे पहले हमने जो सीरीज दी गई है उसका डिफरेंट निकाला, फिर उस डिफरेंट का डिफरेंट निकाला, फिर उस डिफरेंट का डिफरेंट निकाला, तो आसानी से सीरीज सॉल्व हो चुकी है। अगला क्वेश्चन अब आपके सामने कुछ इस तरीके से, ये डाइस का क्वेश्चन है। उससे पहले दोस्तों अगर आपको ये वीडियो अच्छी लग रही है तो वीडियो को लाइक करिए और साथ ही इसको ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए। टेलीग्राम चैनल का लिंक डिस्क्रिप्शन में इस क्लास की पीडीएफ के लिए आप उसको ज्वाइन कर लें। अब चलिए इस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं। दिए गए पासे के अनुसार पासे की प्रत्येक सतह पर छह अक्षर A B C D E F अंकित हैं। जिस सतह पर ई अक्षर अंकित है उसके विपरीत वाली सतह पर कौन सा अक्षर अंकित होगा ये ज्ञात करना है। दो डाइस दिया है, दो डाइस अगर दिया है आपको तो उसमें क्या होता है कि दोनों डाइस में आपको देखना होता है कि कौन सा नंबर, वर्ड, लेटर कॉमन है। देखिए इसमें एक डाइस में ई कॉमन है तो दूसरे में भी ई कॉमन है। अब इसमें क्या किया जाता है, जहाँ पे ई दिया है तो सबसे पहले उस डाइस को क्लॉकवाइज वहां से लेंगे। जैसे ई के बाद क्लॉकवाइज चलते हैं, ई से हम इधर जाएंगे, ई के बाद ए लिख लेते हैं, फिर ए के बाद बी लिख लेते हैं, तो हमने यहाँ पे बी लिख लिया इस तरीके से। अब दूसरे सेकेंड वाले डाइस में ई से ही हम क्लॉकवाइज फिर जाएंगे, ई के नीचे हम ई ही लिख लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद अगला क्लॉकवाइज जाएंगे तो एफ आएगा, तो ए के नीचे एफ आ गया और एफ के बाद डी आ जाएगा, तो बी के नीचे डी आ जाएगा, ठीक है। अब ये हो गया इनका अपोजिट लेटर, ए का अपोजिट एफ हो गया और एफ का अपोजिट ए हो गया, बी का अपोजिट डी हो गया, डी का अपोजिट बी हो गया। अब ई की बात करें, ई की ई की बात करें तो ई जो है, अब चूंकि ई में कोई ऑप्शन, तो अब ऑप्शन की तरफ चलते हैं। ई का अपोजिट वही होगा जो कि इस डाइस में नहीं दिया गया, तो ए नहीं होगा क्योंकि ए ऑलरेडी एफ का अपोजिट है, एफ नहीं होगा क्योंकि ए का अपोजिट एफ होगा, और बी नहीं होगा क्योंकि डी इसका अपोजिट है, तो इसका right answer option number A, option number A यानी सी इसका राइट आंसर है। इस तरीके से इसको सॉल्व करते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रश्न चिन्ह को उस विकल्प के साथ बदलें जो पहली जोड़ी पर लागू तर्क का अनुसरण करता है। अब इसको कैसे करेंगे, जैसे टेलीविजन का संबंध जिस प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी से है तो कार का संबंध किससे होगा, तो टेलीविजन का संबंध जिस प्रकार से इलेक्ट्रिसिटी से है, यानी जो टेलीविजन है वो लाइट से चलता है, तो कार किससे चलती है, तो कार जो है फ्यूल से चलती है। ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। तो आप इस तरीके से इसको सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन, श्रृंखला में कौन सा एक है जो समूह से संबंधित नहीं है, तो Q M I S T दिया है। अब इसमें आपको वो चीज बताना है कि कौन सा जो इस सीरीज में एडिशनली कह सकते हैं ऐड है, जो कि इनके मध्य के रिलेशन को फॉलो नहीं करता। क्यू की बात करें तो क्यू की प्लेस वैल्यू तेरह होती है। एम की बात करें, सॉरी क्यू की सत्रह होती है, क्यू का सत्रह होता है, एम का तेरह होता है। आई की बात करें, आई नौ होता है, एस उन्नीस होता है, टी की बात करें टी ट्वेंटी होता है, यानी बीस। तेरह सत्रह से तेरह के लिए दोस्तों यहाँ पे देखिएगा, सॉरी माइनस का चार हुआ, तेरह से नौ के लिए भी माइनस चार हुआ, और नौ से बीस के लिए प्लस दस हुआ, और उन्नीस से प्लस एक हुआ। चूंकि पहले माइनस चार माइनस चार हुआ, फिर प्लस दस हुआ, तो आगे भी प्लस दस ही होना चाहिए था, जबकि प्लस वन ही हुआ है। तो इसके हिसाब से टी जो है इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। ये अन्य से भिन्न है क्योंकि ये इसका संबंध अलग है, क्योंकि पहले प्लस माइनस चार हुआ, फिर माइनस चार हुआ तो प्लस दस हुआ, तो फिर आगे भी प्लस दस होना चाहिए, क्योंकि अब आगे प्लस वन हुआ तो इसके वजह से ये भिन्न है। उसके बाद अगला क्वेश्चन, प्रश्न चिन्ह को उसी विकल्प के साथ बदले जो पहली जोड़ी पर लागू तर्क का अनुसरण करती है। क्यू रेशो एच दिया है, फिर आगे जो दिया है यस का क्या होगा, तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो देखिए क्यू की बात करें, क्यू की प्लेस वैल्यू होती है सत्रह, एच की प्लेस वैल्यू होती है आठ, इनके बीच का अगर हम डिफरेंट देखें तो माइनस नौ होता है। यस की बात करें, यस उन्नीस होता है, तो इनके बीच में हमें भी माइनस नौ का डिफरेंट लेना है तो माइनस नौ आना चाहिए, तो यहाँ पे दस होगा, दस की जो प्लेस वैल्यू होती है वो जे होती है, तो ऑप्शन नंबर ए इस क्वेश्चन का राइट आंसर है। देख सकते हैं ये आरपीएफ एसआई पंद्रह जनवरी 2019 के शिफ्ट नंबर एक के एग्जाम्स में आए हुए क्वेश्चन। अगर आपको वेरीफाई करना हो तो आप प्रश्न को स्क्रीनशॉट ले लें और क्वेश्चन पेपर को डाउनलोड करके मैच कर लें। इस तरीके से क्वेश्चन पूछे जाते हैं रेलवे में। उसके बाद दोस्तों अगला, एक निश्चित कोड भाषा में यदि A double N O Y को J Z double M L B लिखा जाता है तो उसी कोड भाषा में साउंड को कैसे लिखा जाएगा। तो अगर हम बात करें सबसे पहले ए डबल एन ओ वाई, ठीक, Z M M L B लिखा हुआ है, ठीक है। अब इसको कैसे करेंगे, आप देखिएगा कि ए का अपोजिट होता है दोस्तों, ए का अपोजिट जेड होता है, एन का अपोजिट एम होता है, एन का अपोजिट एम होता है, ओ का एल होता है, वाई का बी होता है। ये सब अपोजिट, अपोजिट वर्ड हैं, अपोजिट। अब साउंड के लिए भी हम सेम अपोजिट वर्ड का प्रयोग करेंगे, S O U N D, ठीक है। अब डी की अगर हम बात करें तो डी का अपोजिट एच, सॉरी एस का अपोजिट एच होता है, ओ का एल होता है, यू का एफ होता है, एन का एम होता है, डी का डब्ल्यू होता है। तो ऑप्शन नंबर जो L sorry H L F M W है, ऑप्शन नंबर बी इस क्वेश्चन का हर राइट आंसर हो जाएगा। इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं अपोजिट वर्ड का प्रयोग करके। उसके बाद कीर्ति की ग्रैंड मदर विवेक की माता, इसमें रिलेशन आपको बताना है, तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे। तो कीर्ति की ग्रैंड मदर विवेक की माता के पति मनीष की माँ है, वीनू कीर्ति के पिता हैं, कीर्ति की माँ विवेक से कैसे संबंध रखती है। तो इसको आप कैसे सॉल्व करेंगे, तो सबसे पहले देखिए यहाँ पे कीर्ति की ग्रैंड मदर जो है विवेक की, विवेक की माता के पति मनीष की माँ है। तो कीर्ति की ग्रैंड मदर, एक कोई ग्रैंड मदर है जो विवेक की माता, विवेक की माता के पति मनीष की माँ है। यानी यहाँ पे सबसे पहले मनीष है, उसकी एक जो माँ है, यहाँ पे मदर लिख लेते हैं, उसकी जो माँ है और इसकी जो वाइफ है, वाइफ का नाम विवेक की माता के पति, यानी अब यहाँ पे इनका लड़का विवेक है, ठीक, उसके बाद माँ है, वीनू कीर्ति के पिता हैं, वीनू एक कोई है, वीनू की बेटी है कीर्ति, तो कीर्ति की माँ विवेक से कैसे संबंधित है? तो ये है वीनू, तब इसकी एक कोई वाइफ होगी, ठीक। अब ग्रैंड मदर यानी दादी, तो इनका और इनका जो संबंध बनेगा वो कजिन का संबंध बनेगा। तो इस तरीके से आप इसको सॉल्व कर सकते हैं। उसके बाद अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित श्रृंखला में से कौन अन्य से भिन्न है, ये आपको ज्ञात करना है। तो अगर हम बात करें इसमें प्लेस वैल्यू का मुख्य रोल है, प्लेस वैल्यू या फिर कह सकते हैं इनकी जो कोडिंग मुख्य उसको प्लेस वैल्यू ही कहा जाता है। लेकिन जैसे आर की बात करें, आर एन जे, आर की बात करें वो अट्ठारह होता है, एन चौदह होता है, जे की बात करें जे दस होता है। इन सभी के बीच का डिफरेंस देखिए ना, माइनस चार माइनस चार हो रहा है। एल एच डी की बात करें, एल एच डी, एल बारह, एच आठ और डी चार, इनके मध्य भी डिफरेंट माइनस चार माइनस चार होता है। जिसमें सेम पैटर्न को फॉलो नहीं करेगा वही इसमें भिन्न होगा। के जी सी की बात करें, के की वैल्यू होती है सात, जी की सॉरी के की ग्यारह, जी की सात और सी की तीन, इनके बीच का भी डिफरेंट आप माइनस चार माइनस चार देख सकते हैं। फिर आगे देखिएगा, एम आई ई की बात करें, एम की प्लेस वैल्यू होती है तेरह, आई की नौ और ई की पाँच, इनके बीच का भी डिफरेंट माइनस चार माइनस चार माइनस चार देखने को। पी के एफ की बात करें, पी सोलह के ग्यारह एफ छः होता है। यहाँ पे आप देखिएगा माइनस पाँच माइनस पाँच देखने को मिल रहा है, चूंकि चार ठो जो है वो माइनस चार माइनस चार को फॉलो कर रहा है, एक माइनस पाँच को फॉलो कर रहा है। इसके हिसाब से ऑप्शन नंबर जो P K F option number A इसका राइट आंसर है, जो कि अन्य से भिन्न है। तो ये आपने इतने क्वेश्चंस आज आपको सॉल्व करने के लिए मिला। ये अति महत्वपूर्ण क्वेश्चन है, आपके हर एग्जाम्स में आए आने की मुख्य संभावना है, या इस तरीके के क्वेश्चंस एग्जाम्स में रिपीट होते हैं। तो आप इस प्रैक्टिस सेट के माध्यम से अगर कुछ सीखे हैं तो वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल पर पहली बार आए हुए हैं तो चैनल को subscribe जरूर कर लीजिए। तो धन्यवाद दोस्तों वीडियो को देखने के लिए।